जैन मैंने पहले बोलाता कि अगर मेरी वीडियो को अगर आप पूरा नहीं दोखोगे तो इसी तरह के अगर प्रोब्लम में फसोगे एक है प्रमोध गुमार यादव जो ये देख लिजे इनकी परफाइल है मैंने इनको पहले समझाया हुआता कि फेस्बुक से अगर अर्नि का मिलने वाला नहीं था क्योंकि फेस्बुक के न्यू अपडेट के अनुसार अगर आपका एक बार जो परफाइल या पेज है डिमोनेटाइज हो जाता है तो पिछले मैने में जो अर्निंग हुआ रहता है वो इस मैने में आप उठान नहीं सकते हैं ये क्लियर कट फंडा हो चुका है जो मैंने काफी वीडियो में बताया है ठीक है इन भाई साब को मैंने पहले समझाया था कि फेस्बुक से अर्निंग करना है तो किस तरीके से करना है और इन्होंने क्या क्या मेरी बातों को सुरुआत में तो धिया लेकिन बाद में अपना दिमाग चलाने लग जहां पर अगर आप अपना दिमाग चलाने लग जाओगे तो आपको इसी तरीके का प्रोब्लम का समना करना पड़ेगा मैंने इनको सारा चीज बता हुआ था कि फेस्बुक से बोनस से अर्निंग किस परकार से करना है किस परकार से फोटो अपलोड करना है उनमे किन-किन बातों का ध्यान रखना है इन्होंने बाद में ध्यान नहीं दिया इसी वज़े से सारा डिमुनटाइज हो गया 2000 डॉलर का पेमेंट तो रिसीव कर लिया लेकिन इस मैने आप इसका डिमुनटाइज हो गया जो पहले मैने का अर्निंग था पिछले मैने का जून का वो आप इस मैने में पेमेंट इनका नहीं होने वाला है इन्होंने मेरे टीम से कॉंटेक्ट किया लेकिन मैंने भाइसा पहले बोल दिया था इनको कि अगर आप इस बात को follow नहीं करोगे तो आपको कोई भी बचा नहीं सकता है ठीक है तो देखे जब भी भी Facebook पे काम करना है तो कुछ-कुछ बातों का आप लोग को जरूर धियान देना है क्योंकि Facebook पहले से बहुत ज़्यादा बदल चुका है अगर आप उस बात का धियान नहीं देंगे तो इसी तरीके से demonetize हो जाएगा ठीक है मेरा क्यों नहीं हो रहा है किसी भी creator का क्यों नहीं हो रहा है क्योंकि वो सारी बातों को follow करते हैं ठीक है तो वो जो experience खुद का लेते हैं वो भी आपके साथ share करते हैं आप इस तरीके से काम करें मैं कभी भी copy paste करने के लिए कभी नहीं बोलता हूँ देखे copy paste है limited समय के लिए माल लिजे कि आपने copy paste करना शुरू किया तो आप limited समय में facebook पे अपना profile या page growth तो कर लोगे लेकिन एक limited समय के लिए है एक मैना डेर मैना दो मैना जादा limited समय में आपका दुबारा से demonetize हो जाएगा और इस वार का जो demonetization है बाई सब इस तरीके से monetization policy violation एक मैना से पहले पहले तो बाई सब भूली जाओ कि आपका ठीक होगा ठीक है कोई भी creator बता रहा है कि हमने कर दिया है ऐसा possible है ही नहीं क्योंकि एक इतना से पहले पहले बिल्कुल वह मानने के लिए तयार नहीं है तो इस बात को आप लोग को जरूर धियान देना चाहिए ठीक है तो सबसे पहले आप लोग copy paste को छोड़ो copy paste limited समय के लिए है कोई भी बोल रहा है कि हमने copy paste इतना कमा लिया इतना कमा लिया इतना कमा लिया लेकिन कुछ समय के लिए कमा पाऊगे दो मेना तीन मेना इस पे आप अपनी life set नहीं कर पाऊगे मानले जी कि आपके पास अगर part time job है आप कुछ करना नहीं चाहरे है मतलग कि ऐसे facebook पे अपना काम time waste कर रहे है और ऐसे डाल के चलो demonetize हो गया तो हो गया तो ऐसे मैं आप कर सकते हैं लेकिन यह ही है कि कब आपका demonetize हो जाएगा और जो मेहनत आपने किया हुआ है सारा फंच जाएगा क्योंकि payment आप restriction के बाद नहीं देने वाला है ठीक है तो इस बात को जरूर ध्यान दीजें अब बात आती है कि facebook पे बोनस पे काम कैसे करें देखे फोटो पहले ही बताया था आप जो हो गया ना कि before after यह सब चीज़े आप आया भोल जाओ क्योंकि facebook बहुत ज्यादा लोग गया और आपने भी देखा होगा अभी जितने भी facebook पे फोटो वेगर आ रहे होंगे आप सर्च करेंगा पहले के मुकाबले बहुत ज्यादा कम हो गया कि पहले यह था before देखो और कल के डेट में भी बहुत लोगों का डिमोनेटाइज हुआ है बहुत हद से ज्यादा डिमोनेटाइज हो गया आज के टेट में मेरे ख्याल से 100 में 90% ऐसे किरियेटर है जो फेस्बुक से एरनिंग करना चाहते हैं लेकिन उसका क्या हुआ डिमोनेटाइज कर दिया गया किसलिए क्योंकि वो बिफोर आफ्टर वाला करते थे बोनस का सही इस्तमाल करना है तो देखें बोनस क्या चीज़ है बोनस वो चीज़ है कि मान वीडियो बना है रील बना है सारा चीज़ किया तो उसके उपर आपको अच्छे वर्क के लिए बोनस करने के लिए देता है लेकिन बोनस को आप लोगों ने किस तरीके से इस्तमाल किया बिफोर आफ्टर पहले तो फेस्बुक मान जा रहा था चलो कोई बात नहीं लेकिन आप तो सारा खतम कर दिया है आप भाई साब जिसके पास ओरिजनल किरियेटर है जो ओरिजनल जो खुद का फोटो वेगरा डालते खुद के मोवाईल से क्लिकिया हुआ डालते हैं आज के डेट में आब वही सक्सेस है और कोई भी सक्सेस नहीं है तो आपको इस तरीके का देखने को दिक्कत मिलेगा नहीं तो भाई अभी भी टाइम है सुधर जाओ सुरुवात से काम करो जिसका भी डिमोनेटाइज हो गया कम से कम एक मैना तो लगे गाई या फिर सुरुवात से काम कर सकते हो और चीज मैं टिप्स बताऊंगा इसके बारे में देखें कभी भी फेस्बुक पे एक वर्क बिल्कुल मत करना मालेजे कि आप सोचरे कि हम एक ही पेज या परफाइल को लेके चलेंगे उसी पे वर्क करते रहेंगे तो भाई सब यह सबसे बड़ी भूल है आप फेस्बुक को मतलब आपका जो एकाउंट है कवर रिस्टिक्शन कर देगा कोई भी गरेंटी नहीं है क्योंकि फेस्बुक AI टेकनलोजी बेस पे काम करती है यूटुब की तरह नहीं है कि भाई सब आपको कॉंटेंट में बता देगा कि भाई आपका जो वीडियो है इसमें आप प्रोब्लम आई है फेस्बुक पे जब आता है तो पताता ही नहीं है कि मतलब किस पे आई है आप खोजते रो भाई साब पूरा उलड़ते रो उलड़ते रो कहां मिलेगा कोई पता नहीं है सारे डिलीट करो लाइव आओ दुनिया भर के जंजट है लेकिन फेस्बुक पे ये सोरी यूटूब पे तो ऐसा नहीं है यूटूब पे अगर कोई भी वीडियो में आती है तो वो पार्टिकुलर बता देता है कि आपके इस कॉंटेंटर प्रोबलम है उसको डिलीट करिए सही करिए जो भी करिए लेकिन फेस्बुक पे ऐसा बिल्कुल भी नहीं है आप खोशते रह जाओगा मिलेगा नहीं ठीक है तो फेस्बुक पे कुछ टिप्स आपको बता देता हूँ सबसे पहले आप अपना क्या किजिए ओरिजिनल पोस्ट किजिए ठीक है ओरिजिनल पोस्ट करने के बाद कम से कम तीन या चार एकाउंट पे काम किजिए कि चलो एक पेज खराब हो गया उसको अगर आप ठीक करने में लगोगे तो ज़्यादा समय लाएगा तब तक आप उतने समय में आप दूसरा पेज ग्रोग कर लोगे क्योंकि फेस्बुक पे कुछी भी चीज को ग्रोग करना बह अरिजनल वीडियो बनाई है तब जाके अब बात रती है कि जो मुनेटाइजेशन पॉलिसी वाइलेशन है उसको कैसे ठीक कर सकते हैं क्योंकि अगर आपके माल लिजे कि किसी के पास दो लाग ठीन लाग चार लाग तो मन में एक इक्छा होती है कि भाई समय मैं आपने प् लोगोर केगए उच्छेशन कर लेते हैं कि मेरे इस इसमें तो सबसे पहले जो दूब्लिकेट वाल है उसको डिलीट पोटो को डिलीट कर लिए कुछ दिन औरिजिनल पोस्ट के जी जो मतलब ऑरिजिनल है खुद के मौईल से कभी भी जब वाइलेसन आता है तो सबसे पहल पर लाइब आ सकते हैं तो इन इन बातों का आप ध्यान देंगे तो असानी से किसी भी प्रोब्लम को जल्दी सौट आउट कर पाऊगे और जो वाइलेशन इसको ठीक कर पाऊगे क्योंकि यह जो वाइलेशन है आप देखेगा जब मोनेटाइजेशन पॉलिसी वाइलेशन है स्क्रीन सौट में लगा दे रहा है यहाँ पर देखेगा लिमीटेड लिखा हुआ है ठीक है ध्यान से पढ़िएगा आप लोगों भी देखेगा लिमीटेड का मतलब है कि कुछ स वर्क नहीं करते हैं अगर आप जो इसे पोस्ट पहले की मुकाबले डालते ते उससे कम कर दिया है तो आपको यह लंबे समय तक देखने के लिए मिल सकता है दो मैना या तीन मैना भी हो सकता है तो आपके वर्क भी डिपेंड करता है कि किस तरीके का पोस्ट डालते है और क किस टैप का कॉंटेंट है तो मेरे सबसे पहले टीम का नंबर यह चीज़ है आप यहां से कॉंटेक्ट करके उनसे बात कर सकते हैं कि और उनसे चेक करवा सकते हैं अपना पेज कि किस तरीके का कॉंटेंट अभी सही है डालना या नहीं है वो आपको अच्छे से गाइड कर दिया कर रहे हैं इस फोजी वाई को सपोर्ट कर रहे हैं ठीक है मिलते हैं